हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माई चैनल देखे मैं आपको नई तर्के से फंदा डालना सिखा रही हूं इसमें हम धागे को सिंगिल लेते हैं आपको जितने फंदे डालने हैं उसके हिसाब से आप धागे की लंबाई ले सकते हो हम यहाँ पर जो है सबसे पहले एक सिंपिल ह हम इस तरह से फंदा बना लेते हैं और इसके बीच में से हम सिलाई को डालकर खीच लेते हैं देखे इसके बाद हमने अंगली और अंगुठे को इस तरह से देखे इस तरह से हमने तागों के बीच में टाइट करके कसना है और हम क्या करते हैं कि एक बार हम इस तरह से देख दूसरी बार देखे, अंगुठे के यहां अंदर से डालते हैं, यहां से और इसको खीज देते हैं, देखे क्या करते हैं, सबसे पहले अंगुठे से डालते हुए, उंगली से तागे को निकालते हैं, फिर अंगुठे के दूसरी साइट से डालते हुए, तागे को इस तरह से खीज लेते हैं देखिए पहली बार में हमने ऐसे करके tight कर दिया और अंगोटे के दूसरे side से इस तागे को इस तरह से निकाल करके ऐसे खीज लेते हैं देखिए first step और second step देखिए एक बार इस तरह से खीज लिया और दूसरी बार इस तरह से खीज लिया इस तरह से और इस तरह से इसमें तागे का ऐसा design आता है देखिए देखिए इसमें अभी दो तीन बार कीजिए देखिए इस तरह से first step and second step तागे को खीज लेते हैं देखिए दूसरी बार में इस तरह से खीज लेते हैं एक बार और ध्यान से देखिए इस तरह से उंगली और अमूठे के बीच में हम धागे को जो है खीज लेते हैं first step में हम देखिए यहां से देखिए ऐसे करके खीजते हैं और second step में हम यहां से नीचे से खीजते हैं बहुत आसान है देखिए first step में और second step में दो फंदे हम एक साथ हम निकाल लेते हैं देखिए देखिए कितने सुंदर फंदे डले वे हैं देखिए इस तरह के जो फंदे हैं इसमें अपनी साइट को जो है यह सीधे सीधी साइड आता है दूसी साइड जो है उल्टा उल्टा आता है तो जब भी हम बॉडर बुनते हैं तो हम पहली स्लाई उल्टी उल्टी बुनेंगे और दूसी स्लाई से हम बॉडर की सुरुवात करते हैं वीडियो देखने के लिए आप रोगों का बहुत बहुत धन्यवाद